जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार का जो CURRENT AFFAIRS है, यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो पिछले एक साल में जो भी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS बनना था या बना, उसमें का जो 500 महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन होगा उसको हम लोग कवर करेंगे। तो एक एक वीडियो में अलग अलग करके सेपरेट, मतलब एक वीडियो में एक से लेकर के 100 तक के प्रश्नों की संख्या होगी। तो आज जो होगा क्वेश्चन एक से लेकर के 100 तक हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो 3 दिसंबर को भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती मनाई गई। उनका जन्म बिहार में कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को हुआ था, तो जीरादेई में हुआ था, ठीक है। और इनका देहांत कब? तो 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को। 5 दिसंबर से 9 दिसंबर 2022 तक पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पटना में कौन से जूनियर नेशनल सेपक टकरा चैंपियनशिप का आयोजन किया गया? मंथली CURRENT AFFAIRS जब पढ़ा रहे थे तो उसमें इस क्वेश्चन को करा चुके थे। तो छब्बीसवां था। ये एक स्पोर्ट्स होता है जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में काफ़ी फेमस है। इसमें जो होता है बॉल जो होता है उसको हाथ से टच नहीं करना होता है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के सभी पालतू जानवरों के लिए डीएनए प्रोफाइलिंग शुरू करने की घोषणा की है? तो किसने? तो प्रोफाइलिंग शुरू करने की, तो बिहार इसमें राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले की Lakshmi Jha Everest base camp पर पहुंचने वाली बिहार की पहली महिला बनी है? तो Lakshmi Jha Everest base camp पर पहुंची है। यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस जिला से ये संबंधित है? तो ये किस जिला से संबंधित है? तो सहरसा जिला से है। दिल्ली में आयोजित पैंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप के महिलाओं की निशानेबाजी ट्रैप स्पर्धा में बिहार के श्रेयसी सिंह कौन सा पदक जीती हैं? तो ये कांस्य पदक जीती, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल। इंपॉर्टेंट है फिर भी, ठीक है, इस पर ध्यान मत दीजिएगा कि गोल्ड मेडल नहीं लगा दीजिएगा। यहाँ जो हुआ इसमें ये ब्रॉन्ज मेडल ही जीत पाई। नवंबर 2022 के अन-, अंतिम सप्ताह में न्यूजीलैंड में आयोजित जूनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में बिहार की किस बेटी ने 6 स्वर्ण पदक जीता है? तो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन छपेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट कर लीजिए। तो ये कृति राज है। कितना मेडल जीती? तो 6 गोल्ड 6 स्वर्ण पदक ज-, जीत करके लाई। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका पिता का नाम क्या है? तो ललन सिंह है, किसान है ये। पावर लिफ्टिंग में ये जीती है। हाल ही में लोकगीत गायिका मै-, मैथिली ठाकुर को बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। वे बिहार के किस जिले की रहने वाली है? तो मैथिली ठाकुर कहाँ की है? तो ये मधुबनी की है। इससे पहले ये क्वेश्चन ऐसा पूछा गया हुआ था, तो इसलिए इस पर ध्यान दीजिएगा।
पूछा जाए कौन, तो मैथिली ठाकुर। बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर अगर पूछा जाए तो मैथिली ठाकुर। अगर इनका जिला पूछा जाए तो मधुबनी। बिहार के किस राजनीतिक दल ने 28 नवंबर 2022 को अपना 22वां स्थापना दिवस मनाया है? तो लोजपा के द्वारा मनाया गया। हाल ही में कोलकाता में आयोजित रग्बी 15 प्रतिस्पर्धा में भारत ने बांग्लादेश को हराया है। इसमें बिहार के किस खिलाड़ी को मैन ऑफ द मैच चुना गया है? एक मिनट। किस राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार अब सरकारी स्कूलों में 5 दिन पढ़ाई और शनिवार को नो बैग डे होगा? तो ये कहाँ? तो ये बिहार में। दरभंगा एयरपोर्ट को सुरक्षा को देखते हुए एयरपोर्ट परिसर में अचानक आ जाने वाले जंगली जानवरों को गोली मार देने का आदेश दिया गया है। बताएं कि दरभंगा एयरपोर्ट की शुरुआत कब हुई? तो 8 नवंबर 2020 को किया गया। National junior national athletic championship में बिहार के होनहार खिलाड़ी जसवंत सरोज ने कौन सा पदक जीता है? तो जसवंत सरोज के द्वारा कौन सा पदक जीता गया? तो रजत पदक जीता गया। किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के हर जिले में भूकंप क्लिनिक खोलने का फैसला किया है? तो राज्य के हर जिले में भूकंप क्लिनिक, तो ये बिहार में किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा नहीं है कि अगर भूकंप में कोई पीड़ित हो रहा है, किसी का अगर उसमें अपारिया कारण से कुछ अगर हो रहा है तो उसको उस क्लिनिक में भर्ती कराया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये ऐसा हुआ कि अगर मान लिया जाए कि जैसा कि बिहार का जो उत्तरी क्षेत्र होता है ये जोन 4 में आता है, तो पाँच जो जोन जो होता है 4 और पाँच में, पाँच में ही आता है, ठीक है। तो ये काफ़ी मतलब जो होता है इसमें भूकंप आने की यहाँ तीव्र संभावना होता है। तो ऐसे में अगर कोई व्यक्ति अगर अपना घर बनाएगा तो वहाँ जा कर के संपर्क कर सकता है, किसमें? तो भूकंप क्लिनिक में, कि घर का ढांचा कैसा बना है, स्ट्रक्चर कैसा बना है, जो भूकंप में भी सुरक्षित रहे। इस व्यू से बिहार के हर जिले में। बिहार राज्य बैडमिंटन एसोसिएशन के बैनर तले राज्य स्तरीय बैडमिंटन रैंकिंग टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये कहाँ किया गया? तो ये गया में किया गया। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नर्सिंग के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से बिहार के किस नर्स को नवाजा है? तो नाजिया परवीन को नवाजा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। किसके द्वारा? तो प्रेसिडेंट के द्वारा ही। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी बहु प्रतिशिक्षित जो परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स रिपोर्ट 2020-21 में बिहार के किस लेवल में रखा गया? तो इसको लेवल 5 में रखा गया। केंद्रीय फिल्म प्रदू-, सॉरी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा 7 नवंबर 2022 को जारी आंकड़ों के अनुसार सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में बिहार का कौन सा शहर पूरे भारत में शीर्ष पर रहा? तो देखिए 7 नवंबर 2022 को कहा जा रहा है, तो इसमें जो रहा ये कौन सा रहा? तो इसमें जो हो जाएगा कटिहार हो जाएगा। छत्तीसगढ़ में आयोजित दूसरे नेशनल Open under 23 athletics championship 2022 में बिहार की अंजनी कुमारी ने कौन सा पदक जीता है? तो अंजनी के द्वारा कौन सा पदक? तो रजत पदक जीता गया। विश्व विख्यात हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला का उद्घाटन कितने वर्षों के बाद 6 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किया गया? तो 17 वर्ष के बाद इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की अंडर ट्वेंटी रग्बी टीम में बिहार के कितने खिलाड़ियों का चयन हुआ है? तो रग्बी टीम में बिहार के कितने खिलाड़ी का चयन किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें से कितने खिलाड़ियों का चयन हुआ? तो इसमें से पाँच खिलाड़ियों का चयन किया गया। कौन सा राज्य सरकार राज्य के विधवाओं को आर्थिक संकट को दूर करने के लिए लक्ष्मीबाई सोशल सिक्योरिटी योजना जो कहा जा रहा है का, का क्रियान्वयन कर रही है? तो किसके द्वारा? तो लक्ष्मीबाई सोशल सिक्योरिटी योजना का क्रियान्वयन कर रही है। कौन कर रही है? तो ये बिहार के सरकार के ही कर रही है। नीति आयोग द्वारा जारी डेल्टा रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रथम स्थान पर आया है? तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रथम स्थान जो आया है बेगूसराय आया है। श्रीनगर में आयोजित इकतीसवें सीनियर नेशनल वुशु पुरुष और महिला स्पर्धा में बिहार के कुल कितने पदक अपने नाम किया है? तो इसमें बिहार के द्वारा कितना पदक किया गया नाम? तो पाँच पदक। पंद्रहवां वित्त आयोग की सिफारिश पर केंद्रीय वित्त आयोग मंत्रालय के व्यय विभाग ने बिहार के लिए कितनी राशि जारी किया है? तो बिहार के लिए सात दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपये जारी किया गया। बिहार के एकमात्र टाइगर रिजर्व में किस तिथि से टाइगर सफारी का शुभारंभ किया गया है? तो एक नवंबर 2022 से किया गया है। किसका था टाइगर सफारी का शुभारंभ? एकमात्र टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो वाल्मीकि नगर में। हाल ही में घोषणा के अनुसार किस राज्य के सरकारी विद्यालयों में रिजल्ट डे मनाया जाएगा? तो किस राज्य के सरकारी विद्यालयों में? तो बिहार के सरकारी विद्यालयों में क्या तो रिजल्ट डे मनाया जाएगा। हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रज्वल पांडे को ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की कोर टीम में शामिल किया गया है? तो प्रज्वल पांडे पूछा जा रहा है कि कहाँ के हैं, जिसके ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री जो ऋषि सुनक हैं इनकी कोर टीम में शामिल किया गया है। तो ये कहाँ के हैं? तो ये सिवान के हैं, ठीक है, Prajwal Pandey. National air quality index के नवीनतम यानी कि उन्नीस दिसंबर उन्नीस अक्टूबर 2022 के आंकड़ों के अनुसार के मुताबिक बिहार का सबसे वायु प्रदूषित जिला कौन है? तो यहाँ अगर नवंबर में पूछा जाए तो कटिहार था, ठीक है, और अक्टूबर में अगर पूछा जाए, अगर मंथ दिया रहे तो अक्टूबर में अगर देखें तो इसमें जो हो जाता है ये पूर्णिया हो जाता है। हाल ही में टेंडर के अनुसार पीएम गति शक्ति मिशन के तहत अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का निर्माण अडानी ग्रुप द्वारा बिहार में कहाँ किया जाएगा? तो अडानी ग्रुप के द्वारा किया जाएगा कहाँ? तो बिहार में पूसा में किया जाएगा। पीएम गति शक्ति मिशन के तहत अत्याधुनिक क्या तो कार्गो टर्मिनल का निर्माण।
नील आर्यन ठाकुर ने हाल ही में रूबरू मिस्टर इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीतकर बिहार को गौरव गौरव गौरवान्वित किया है। वह किस जिले के मूल निवासी है? तो कहाँ के मूल निवासी है? तो ये सहरसा के हैं। कौन? तो Neel Aryan Thakur mister India world wide 2022 का खिताब जीता है ये। कहाँ का? तो सहरसा के रहने वाले हैं ये। अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कितने करोड़ की लागत वाली 24 परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? तो कितने लागत वाली 24 परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? तो दो सौ चौबीस दशमलव एक नौ करोड़ की। हाल ही में घोषणा के अनुसार बिहार के किस जिले के चेनारी में एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा? तो ये कहाँ किया जाएगा? तो देखिए पूर्णिया मत कर दीजिएगा, चेनारी में एथेनॉल जो कहा जाए तो ये रोहतास जिला में हो जाएगा। बीसीसीआई की ओर से आयोजित होने वाली women's under 19 T twenty challenger trophy के लिए बिहार के किस एकमात्र खिलाड़ी का चयन किया गया है? तो किसका? तो ये सीता सिंह का चयन किया गया था। अमेरिका की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने हाल ही में दुनिया भर के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की सूची जारी की है। देखिए दुनिया भर की दो प्रतिशत को ही किया गया है। इस सूची में आईआईटी पटना के कितने प्रोफेसर शामिल हैं? तो बारह तो केवल आईआईटी पटना से ही शामिल है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाल ही में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की कौन सी जयंती ग्यारह अक्टूबर 2022 को मनाई गई? लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जो कहा जा रहा है ग्यारह अक्टूबर 2022 को मनाई गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कैमा मनाया गया? तो 120वीं जयंती मनाई गई। जन्म अगर पूछा जाए तो 11 अक्टूबर 1902 ईस्वी में हुआ था। कब? तो 11 अक्टूबर 1902 के हुआ था। कहाँ? तो सारण में। लालू प्रसाद यादव के कौन सी बार राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए हैं? तो ये लगातार जब से राजद का ये किए उन्नीस सौ संतानवे से तब से यही है, तो बारहवीं बार ये चुने गए हैं राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष। हाल ही में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी द्वारा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के एक आदमखोर यानी कि जो इस आदमी को जो खाने वाले बाघ को क्या कहा जाता है, तो आदमखोर बाघ को मारने का आदेश जारी किया गया था। बताए कि इस बाघ की पहचान किस नाम से हुई है? तो टी वन जीरो फाइव नाम से इसका किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में centre for monitoring Indian economy के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2022 में बिहार की बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत रही है? तो बिहार की बेरोजगारी काफ़ी कम रहा है, ग्यारह दशमलव चार जीरो प्रतिशत ना, बहुत ज़्यादा है, कम नहीं है। किस राज्य, ये तो आंकड़ा वैसे भी कम दिया जाता है। किस राज्य की टीम ने पच्चीसवें सब जूनियर सेपक टकरा चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो किसने जीता है? इसका जो खिताब जीत लिया गया तो बिहार के द्वारा। एक मिनट, कहाँ चला गया पीडीएफ, रुक जाइए एक मिनट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस जिले की अनिशा दुबे ने माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पर अठारह हजार की चोटी पर चढ़ाई करने के लिए तिरंगा फहराया है? तो ये कहाँ की है? अनिशा दुबे ने माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पर अठारह हजार, तो ये जो है ये जमुई की है। आठ अक्टूबर 2022 को, को किन की चौवालीसवें पुण्यतिथि मनाई गई? पुण्यतिथि पूछा जा रहा है कि आठ अक्टूबर को किसका मनाया गया? तो जयप्रकाश नारायण को कहीं मनाया गया। कब? तो आठ अक्टूबर नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इनका जो हुआ था, क्या हो गया था? देहांत हो गया था। किस स्थान पर हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जयप्रकाश नारायण की पंद्रह फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो यह सिताब दियारा में की है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और छपने वाला। हाल ही में गुजरात में आयोजित छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में बिहार ने कितने मेडल अपने नाम किए? तो बिहार के द्वारा छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में केवल जो गुजरात में हुआ था यहाँ दो ही मेडल पाया गया, वो भी केवल महिलाओं के द्वारा ही पाया गया। किसमें? तो रग्बी में और नेटबॉल में। कौन सा जिला पहला सौ फीसदी डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है? तो ये कौन सा जिला बन गया? तो जहानाबाद हो जाएगा। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में इक्कीस बाईस में बिहारियों की सालाना आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो सालाना आय में कितना प्रतिशत की वृद्धि हो गया? तो नौ दशमलव चार प्रतिशत का वृद्धि देखने को मिला। हाल ही में दो हज़ार तेईस सितंबर 2022 को रामधारी सिंह दिनकर की एक सौ चौदहवीं जयंती मनाई गई। उनका जन्म कहाँ हुआ था? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और छपने वाला क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सिमरिया बेगूसराय में हुआ था। अगर पूछा जाए कब, तो तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ को हुआ था। ठीक है, और इनको राष्ट्रकवि की उपाधि किसका दिया जाता है? तो रामधारी सिंह। इनका जो प्रसिद्ध जो है जैसे कि महाकाव्य में आता है कौन सा, तो उर्वशी आता है, रश्मि रथी है, सब इनके द्वारा, तो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा। बिहार कृषि विभाग द्वारा पैक हाउस के निर्माण पर व्यक्तिगत उद्यमी या किसानों को कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की गई है? तो पचास प्रतिशत। हाल ही में बिहार के किस जिले के पद्मश्री पुरस्कार विजेता कलाकार रामचंद्र मांझी का निधन हुआ है? तो कहाँ के थे ये? तो वे सारण के थे। हाल ही में बिहार के किस जिले के गांव काकरकुंड के रहने वाले मुकेश का कुमार का चयन इंडियन क्रिकेट टीम में हुआ है? तो मुकेश कुमार का चयन जो कहाँ के हैं? तो ये गोपालगंज का है। हाल ही में किस बिहारी बॉलीवुड अभिनेता या अभिनेत्री को चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है? तो पंकज त्रिपाठी को बनाया है। मोस्ट इम्पोर्टेंट ध्यान रखिए, इस क्वेश्चन को पूछा जाएगा।
सत्तर नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली में आयोजित हुए सैंतीसवें स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार के किस जिले के शशि पांडे ने गोल्ड मेडल जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहा जा रहा है कि दिल्ली में आयोजित सैंतीसवें स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार के किस जिले के शशि पांडे ने गोल्ड मेडल जीता है? तो बिहार के किस जिले के हैं? तो ये गोपालगंज के। बिहार के ऋतिक आनंद ने पटाया यानी कि थाईलैंड में आयोजित छठे Asia Pacific deaf badminton championship में मिक्स डबल में कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीते। यह सड़सठवीं BPSC के प्री में क्वेश्चन पूछा गया था। हाल ही में तैंतीसवें जून जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में बिहार को पहला गोल्ड किसने दिलाया? तो बिहार को जो पहला गोल्ड दिलाया किसके द्वारा? तो राजन महतो के द्वारा। बिहार के किस जिले में फल्गु नदी पर, किस जिले में? तो फल्गु नदी पर भारत के सबसे बड़े रबर डैम का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ? तो गया जिले में किया गया है। किस नदी पर? तो फल्गु नदी पर। याद रखिएगा, छपने वाला क्वेश्चन है। किसके द्वारा? तो नीतीश कुमार के द्वारा किया गया इसका उद्घाटन। हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रोफेसर अरुण कुमार झा को विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये कहाँ के हैं? तो मधुबनी के। देश के तेरह पूर्वी राज्यों के बीच आयोजित हुए तैंतीसवें east zone junior athletics championship 2022 में बिहार तिहत्तर मेडल के साथ पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? तो ये दूसरे स्थान पर रहा। किसमें? तो तैंतीसवें east zone junior athletics championship. Important question है, इसमें बिहार का स्थान तिहत्तर मेडल के साथ दूसरा रहा। हाल ही में बिस्मिल्लाह खां अंतर्राष्ट्रीय सम्मान महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पटना में इसका आयोजन किया गया। हाल ही में Nalanda dairy C S S यानी कि कंफर्मिटी असेसमेंट स्कीम मार्क पाने वाली भारत की पह, भारत की कौन सी डेयरी बन गई है? तो ये भारत की जो है ये पहली बन गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन पर स्टार लगाइए और ये देखिए क्वेश्चन ये हर हाल में छपेगा क्वेश्चन। काफ़ी उच्च जो क्वालिटी का जिसका होता है दूध जो होता है उसको दिया जाता है। हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में ग्रीन रेलवे स्टेशन परियोजना के तहत सिल्वर रेटिंग प्रदान की गई है? तो किससे प्रदान किया गया? तो भागलपुर रेलवे स्टेशन को प्रदान किया गया। 79 क्वेश्चन है, हाल ही में अफ्रीका के जोहान्सबर्ग के कितने जानवर को बिहार यानी कि कहाँ तो पटना जू लाने की मंजूरी दे दी गई है? तो 36 को लाने की मंजूरी दे दिया गया है। लेकिन नामीबिया से कुनो नेशनल पार्क में जो आया था आठ चीते को लाया गया हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्तर पर इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के तहत बिहार की किस छात्रा का चयन किया गया है? तो बिहार की किस छात्रा का चयन किया गया? तो निहारिका कुमारी का चयन किया गया राष्ट्रीय स्तर पर इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के तहत। किसका चयन किया गया? तो निहारिका कुमारी का। शिक्षक दिवस 2022 के अवसर पर यानी कि कब? तो 5 सितंबर को बिहार के कितने शिक्षकों को राजकीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कितने शिक्षक को? तो 20 शिक्षक को किया गया। नेपाल के पोखरा में आयोजित एथलीट एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मोहम्मद गुरफान ने स्वर्ण पदक जीता है। बिहार के किस जिले के निवासी हैं? तो ये किस जिले के निवासी हैं? तो अररिया के निवासी हैं। क्या नाम है इनका? तो मोहम्मद गुरफान। हाल ही में आयोजित सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स 2022 में बिहार के किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सहायक अभिनेता के रूप में किसे? तो पंकज त्रिपाठी को सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स, ये कहाँ? तो बिहार के। केरल के कालीकट में आयोजित इक्कीसवें जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप में बिहार टीम ने कितने पदक जीते हैं? तो बिहार टीम के द्वारा कितना पदक जीता गया? तो एक स्वर्ण, एक रजत और पाँच कांस्य, यानी कि टोटल सात पदक जीता गया। बिहार सरकार के हाल ही में घोषणा के अनुसार राज्य के कितने बाजार समितियां विकसित किए जाएंगे? तो कितने बाजार समितियां विकसित किए जाएंगे? तो चौवन किए जाएंगे। बिहार के किस जिले में स्थित प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाले मंत्री इजराइल मंसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में शिकायत दर्ज की गई है? तो विष्णुपद मंदिर कहाँ है? तो गया में है। इसमें जो है मुजफ्फरपुर में इसमें शिकायत दर्ज किया गया। वहाँ जो है इसमें गैर जो हिंदू है इसके प्रवेश पर इसमें रोक है, लेकिन वहाँ अंदर गर्भगृह में ये गए हुए थे नीतीश कुमार के साथ में, तो इसी का विवाद था। थाईलैंड के पटाया में आयोजित पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2022 में बिहार के शटलर प्रमोद भगत और सुकांत कदम महाराष्ट्र की जोड़ी ने कौन सा मेडल जीता है? तो इसके द्वारा कौन सा मेडल जीता गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो गोल्ड मेडल जीता गया। हाल ही में आयोजित बिहार राज्य स्तरीय मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर सत्रह प्रतियोगिता को किस टीम ने जीता है? तो अंडर सत्रह कहा जा रहा है। ये मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर सत्रह प्रतियोगिता को किस टीम ने जीता? तो किसके द्वारा ये जीत लिया गया? तो पटना के द्वारा। ये राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री दरोगा प्रसाद राय की जयंती मनाई गई। वे बिहार के कौन से क्रम के मुख्यमंत्री रहे? तो ये दसवें नंबर के ये क्या रहे? तो दसवें क्रम के ये सीएम रहे, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, बिहार सरकार ने खेल दिवस के अवसर पर उनतीस अगस्त को उनतीस अगस्त को राज्य के कितने खिलाड़ियों और प्रशिक्षकों को सम्मानित किया है? तो दो सौ ग्यारह खिलाड़ी और छः प्रशिक्षक को सम्मानित किया गया है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना से घर बनाने वाले को बिहार में कौन सा जिला पहले स्थान पर रहा है? तो इसमें जो प्रथम स्थान पर रहा किशनगंज रहा। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किस शिक्षक को सम्मानित किया जाएगा? तो निशी कुमारी और सौरभ सुमन को किया जाएगा। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, उपयुक्त ए और बी दोनों। हाल ही में करकट जलप्रपात चर्चा में रही है, बिहार के किस जिले में स्थित है? तो करकट जलप्रपात बिहार के किस जिले में? तो कैमूर में स्थित है। हाल ही में नीतीश कुमार ने किन दो जिलों को गंगा नदी में हो रहे कटाव को रोकने के लिए रोड मैप बनाने का निर्देश दिया है? तो कहाँ दिया है? तो भागलपुर और कटिहार। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? याद रखिए भागलपुर और कटिहार हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस विभाग बोर्ड ने अपना सेंटर स्थापित किया है? तो किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो शिक्षा बोर्ड के द्वारा। 96 नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के अभिषेक कुमार ने पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी प्रतियोगिता में 50 मीटर प्रोन डेफ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। वे बिहार के किस जिले से संबंधित है? जिला पूछा जा रहा है। तो ये कहाँ के हैं? तो ये पटना के हैं। सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड बिहार के किन दो जिलों में 200 मेगावाट सौर विद्युत सौर ऊर्जा उत्पादन करने वाली परियोजना की शुरुआत करेगी? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो बांका और जमुई हो जाएगा। किस जिला में? तो बांका और जमुई में। सीएम हाल ही में सीएम नीतीश कुमार ने किस नदी की पुरानी धारा को पुनर्जीवित करने की योजना का पुनर्निरीक्षण किया है? तो लखनदेई की जो पुरानी धारा है इसका पुनर्जीवित करने के लिए। ये कहाँ? तो भारत और नेपाल के मध्य बहती है। लखनदेई जो है ये बागमती की उपधारा है। ये ये सीतामढ़ी में प्रवेश करती है और मुजफ्फरपुर के कटरा में बागमती में जाकर के मिल जाती है। 98 नंबर क्वेश्चन सेकेंड लास्ट आज का निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। मधुबनी पेंटिंग की कृति कृष्ण लीला के लिए किसे राष्ट्रीय पुरस्कार सम्मानित किया गया है? मधुबनी पेंटिंग की जो कहा जा रहा है कृति कृष्ण लीला के लिए किसे राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो विभा लाल को किया गया। लास्ट आज का क्वेश्चन, बिहार के कितने जिलों में किसानों को मखाना की खेती के लिए प्रतिशत अनुदान दिया जा रहा है? मतलब मखाना की खेती के लिए बिहार में कहा जा रहा है एक में क्वेश्चन में इसमें कुछ मिस हो रहा है कि कितने प्रतिशत, यानी कि पचहत्तर परसेंट मखाना की, हाँ, बिहार के कितने जिलों के किसानों को मखाना की खेती के लिए पचहत्तर प्रतिशत अनुदान दिया जा रहा है। तो ग्यारह जिला जो है यहाँ के किसानों को मखाना की खेती के लिए। तो चार सौ क्वेश्चन और इसमें बाकी रह गया, उसको अगले सौ सौ के पार्ट में करके उसको पूरा कंप्लीट करा देंगे। पिछले कुछ दिनों से काफ़ी बिजी थे, व्यस्तता के कारण इधर उधर आना जाना, इसीलिए बता दिए थे कि समय नहीं मिल पा रहा था, जिस कारण वीडियो नहीं बना पा रहे थे। लेकिन अभी यहाँ से कुछ कोशिश करेंगे, अगर इमरजेंसी आ गया तब तो नहीं, कुछ नहीं कहा जा सकता है, लेकिन अगर फ्री रहेंगे तो ज़रूर बना देंगे। ठीक है, पढ़ते रहिए, लेकिन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यही मोटिवेट हम हमें वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।